तोले वाइन वेलकम अगें दोस्तों जवान ने कल 41 दिन कंप्लीट करके आज 42 दिन में रोयल एंट्री मार ली है और अब जो है कमाई बहुत धीली हो चुकी है बहुत स्लो हो चुकी है लेकिन दूसरी तरह अगर देखा जाए तो मूबी आज 42 दिन में आते आते भी जबरद अला कि लियो बहुत ही हाई ट्रेंडिंग टौपिक पर जो लगातार बरी पड़ी है एडवांस बुकिंग में उसके अलग ही नंबर देखने को मिलने है एडवांस बुकिंग में जो तबाही देखने को मिल रही है कल साम 6 वजे तक का अगर मैं बताऊं तो 125 करोण की रानी गंज और फुकरी थिरी भी अच्छे खासे सोज अपने खाते में ले चुकी है तो जवान की कमाई अब स्लो हो गई है लेकिन अभी भी जवान चल रही है बाइगाड अभी भी चल रही है कर लियो मूँ भी रिलीज हो जाएगी तब भी चलेगी क्योंकि लियो का डंका इतना हिंदी में बसता नहीं दिख रहा है मल्टी प्लेक्सेस में बिल्कुल भी कहीं से दूर दूर तक लियो देखने को नहीं मिली है क्योंकि उनकी एक डील थी जो साइन नहीं हो पाई है और गनपत का इतना ज़्यादा क्रेज लगनी रहा है गनपत के मेकर्स बहुत ही लेजी तरीके से काम कर रहे है और अभी भी दस दिन और ये मूवी सिनेमा घर में टिकने वाली है पचास क्या पचपन लगबग साड़ दिन ये मूवी अराम से ठिकेगी और अच्छी खासी कमाई लेकर आएगी लेकिन आप करोडों में नहीं अब लाक्स में कमाई आ चु लेकिन फिर भी अब दसेरा स्टाट हो चुका है दसेरा का वीकेंड स्टार्ट हो चुका है तो यस दसेरा के वीकेंड भी अच्छा उबात करेंगे तो फर्स डेय मूवी ने कितनी कमाई करी थी 130 करोन का हीज़ क्या था वर्ल्ड वाइड, सिंगल डे में चौत्थे दिन संडे पड़ा था, जिस वज़े से सिर्फ हिंदी से एकत्तर करोण का भारी भर का मामाउंट ही अपने खाते में ला चुकी थी, फर्स्ट वीक जब मूवी ने कंप्लीट किया था, तो सिर्फ हिंदी से 327 करोण कमा चुकी थ नेट इंडियन कलेक्शन 520 करोण हो चुका था, और पूरी दुनिया से 922 करोण हो चुका था, 500 करोण के आखड़े में ये मूवी बहुत ही तेजी से बढ़ चुकी थी, नेट इंडियन कलेक्शन 500 करोण कर पाना किसी भी मामूली बात नहीं, यह मैं कह रहा हूँ क्योंकि चैनाई एक्सप्रेस का अगर मैं बताओं तो लाइफटाइम कलेक्शन ही लगबग साड़ी 400 करोण के आज पास है, तो वाई साब बहुत बड़ा कलेक्शन ये मूवी कर चुकी थी, स्टार्टिंग में ही, 31 दिन तक आते आते ये मूवी सिर्फ नेट इंडिया से 627 करोण और ओवर सीज से 376 करोण और ग्रॉस कलेक्शन 741 करोण और पूरी दुनिया से 1170 करोण के मारवलस आंकडे को अपने खाते में रख चुकी थी, तो वाई साब बहुती अमेजिंग कलेक्शन करी थी, फास्टेस्ट 1100 करोण करने वाली ये मूवी, हिंदी बॉलिवुड की ये पहली मूवी है जिसने 1100 करोण पे ना की पहुचा बलकि उसको क्रॉस ओवर करके अपने खाते में अब साड़े 1100 करोण कम्प्रीट करने की रफ्तार में बहुत तीजी से आगे उपचाट रही है, और नेट इंडियन कलेक्शन के मामले में बॉलिवुड हिंदी की पह तक आते याते टोटल हिंदी से मूवी 569.50 करोण कमा चुकी थी और टोटल नेट इंडियन कलेक्शन 628 करोण हो चुका था, ग्रोस मही 747 करोण और ओवर सीज से 377 करोण ये मूवी कमा चुकी थी, पुरी दुनिया से 1123 करोण 50 लाग का हीूज कलेक्शन ये अपने खादे 99 रुपीच के उसके बावजूद ये मूवी सिर्फ हिंदी से 5 करोण का कलेक्शन लेके आई थी, 37 दिन में आप इमेजिन कर सकते हो, मिसन रानी गंज की डे वन की ओपनिंग नहीं थी 5 करोण, अराउंड 3.5 करोण या 4 करोण के आसपास से मूवी ने ओपन करा था मिसन रा हमें स्टोरी में दम देखने को नहीं मिलता लेकिन यस हमें जवान में देखने को मिला, स्टोरी लाइनी सूपर फैंटास्टिक मैं फिर कह रहा हूं कास्टिस सूपर फैंटास्टिक और जो नेगेडिव और पॉजिटिव का जो सिनेरियो बनाया है आटली कुमार ने, वर बरदस तरीके से वो काम किया है बाई मज़े आगे ये मूवी इतना लंबा टिकर रही है और इतनी हीूज कलेक्शन लेकर आ रही है तो सिर्फ हिंदी से ये मूवी 3700 दिन तक कमा चुकिती 574.25 करोण और तमिल तैलगू से हो चुका था 60.18 करोण और टोटल नेटी इनियल कल मूवी कर चुकी थी अपने 3700 दिन तक नेशनल सिनेमा डे में एंड आप दाडे था बात करें 40 दिन यानि कैसी रही है ग्रोथ तो 75 लाग का कलेक्शन सिर्फ हिंदी से आते दिखाया और टोटल नेटी इनियल कलेक्शन 77 लाग ग्रोष कलेक्शन 1 करोण पूरी दुनिया से तो टोटल नेट इनियल क्लेक्शन कितना हो चुका था मूवी का? 40 दिन तक 578 करोण 60 लाग का और नेट इनियल कलेक्शन 638 करोण 87 लाग का हो गया था और पूरी दुनिया से ये मूवी 1140 करोण 4 लाग का हिउज कैलेक्शन ही अपने खाते में रख चुकी थी बात करें कल यानि Tuesday की यानि कल 41 वी दिन कैसी growth रही तो कल भी working day था लेकिन मूवी इतनी पुरानी होने के बावजूद भी जो उमीद जताई जा रही थी कि यार अब और भी जादा slow हो जाएगी क्योंकि परसों slow growth हो गए थी लेकिन कल थोड़ा सा उचाल मारते नजर आई परसों के मकाबरे कल अच्छी कमाई करते नजर आई है यह मूवी दूसरा कल लियो के तरफ से advance booking में धमाका मचाया जा रहा था फुल डे trending topic लियो था ट्विटर पे number one चल रहा था लियो लियो booking अपडेट के trend चल ले थे थालापती विजय का trend चल ला था तो जवान कहीं से कहीं तक भी पीछे नहीं रही है जवान ने भी जवरदस्त कमाई करी तो हिंदी से कल आया है 73 लाग total net Indian collection 75 लाग और कल हिंदी से हो चुगा था 579.33 करोड का collection और net Indian collection हो चुगा था 649 नोग का और gross collection ये कल कितनी करी थी 1 करोड पूरी दुनीया से कितना आया था 1 करोड 30 लाग के आसवाज ये कमाई करी थी पूरी दुनिया से कल इसे के साथ पहले 41 दिन में सुर्प gross collection हो चुका था 756 करोड 87 लाग oversees से आ चुका था 384 करोड 47 लाग और पूरी दुनिया से ये मूवी कल अपने end of the day तक 41 करोण 34 लाग का मारवला सांकड़ा अपने खाते में रख चुकी थी बात करें आज यानि 42 दिन यानि आज वेडनेस डे है और नवरात्री का चौथा दिन है और आज से दसेरा विकेंड स्टार्ट हो चुका है दूसरा आज भी कई जिगह पर फुल प्रॉपर वर्किंग डे है बट विकेंड स्टार्ट होने से कुछ ना कुछ इजाफा देखने को मिल रहा है अच्छा खासा रेस्पॉंस देखने को मिलना है वही चीज़ की लियो और गनपत से भी कॉम्पटीशन देखने को मिलेगा क्योंकि अब यहाँ पर एडवांस बुकिंग स्टार्ट हो चुकी है लियो मुवी कल आ जानी है और कल बहुती जवरदस्त एक टैग होने वाला है हिंदी कलेक्शन में अनकि हिंदी से इतना अच्छा रेस्पॉंस लियों को नहीं देखने को मिला है हिंदी से अभी जवान को अच्छे खासे सोज मिलते रहेंगे अज की 8-9 परसेंट की जिसमें से सिर्फ हिंदी से आ रहा है 78 लाग का कलेक्शन और 80 लाग का कलेक्शन आ रहा है नेट इंडिया से और पूरी दुनिया से 1.5 करोड ये मूवी आज कमाते नजर आ रही है तो आज end of the day तक सिर्फ हिंदी से हो जाएगा 580 करोड 11 लाग और नेट इंडिया से हो जाएगा कितना 640 करोड से 40 लाग पूरी दुनिया से आज ये मूवी 1142 करोड 84 लाग अपने खाते में रख लेगी तो वो मंजर दूर नहीं है ये मूवी जब 1.5 करोड कम्प्लीट टर जाएगी इजली कम्प्लीट कर जाएगी आने वाले 10 से 15 दिन में ये मूवी 11.5 करोड इजली कम्प्लीट कर जाएगी 15 नहीं 10 दिन के अंदर ही कर जाएगी क्योंकि लियों को इतना अच्छा नहीं मिल रहा है रस्पॉंस हिंदी से दूसरे तरफ गनपत के जो मेकर्स हैं वो बिलकुल एक्टिव नहीं है उनके पास ले दे के सिर्फ हिंदी ओडियंस है और वहाँ पर भी वो लोग एक्टिव नहीं है क्योंकि साथ में फुकरी थरी और मिसन रानी गंजुवी चलनी है तो वो दोनों फिल्में भी अच्छे खासे सोज अपने खाते में लेते रहेंगे तो मुबी साड़ी 1100 करोन एजली कमप्लीट कर जाएगी आपको क्या लगता है कि मुबी सच में साड़ी 1100 करोन कमप्लीट कर जाएगी जो भी आपकी रहे है नीचे कमें रुक्षा जरू बतागी जाना मिलते है अगले वीडियो में जैंद